Girl Who Lept Through Time ये मूवी आज मैं आपको explain करने वाला हूँ ये 2006 की मूवी है और इसके IMDb rating 7.8 है ये time travel पर मूवी है अगर मैं आपको इस मूवी के बारे में और कुछ बताओ तो ये spoiler हो सकता है तो चलिए dive in करते हैं ये story है Mokoto की ये girl होती है और ये time travel करना start कर देती है मूवी जब start होती है तो हमें दिखता है कि Mokoto अपने friends के साथ खेल रही है इसके friends का नाम चेकी और कौसुके होता है ये सब मिलकर baseball खेल रहे होते है जब ये baseball खेल रहे होते है तो उसे लगता है कि उसके पास ball आ रहा है तब उसे कुछ आवाजे सुनाई देती है उसे लगता है कि उसकी sister ने फिर से उसकी pudding खाली है जब वो देखती है तब ये alarm बज़रा होता है और वो उट जाती है ये सब उसका सपना होता है मोकोटो हमेशा लेट ही हो जाती है इस स्कुल में जाने के लिए इस दिन भी वो लेट हो गई है वो अपने फ्रेंड से वहाँ मिलती है और फ्रेंड उससे कहते है कि तुम्हें अपने schedule पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए फिर हमें मोकोटो हमसे बात करते दिखती है वो हमसे कहती है कि मेरा luck हमेशा ही अच्छा होता है पर कभी-कभी वो बुरा भी हो जाता है इसका मतलब अब उसके teacher आते है और उसे test देते है उसने इसके लिए prepare नहीं किया होता तो इस वज़े से उसका love अच्छ खराब चल रहा है उसके अच्छे लग के बारे में हमें जो वो कहती है तो कहती है कि जब ही मैं cooking करती हूँ तो मैं कभी किसी को hurt नहीं करती है और मैं भी hurt नहीं हो जाती है फिर हमें scene दिखाय काया है कि school में जब cooking class चल रहा है तब वो खुद को भी hurt कर लेती है और बहुत सारा गडबड भाग करतेती है फिर हमें कहती है कि कभी भी मैं ज़्यादा पढ़कर गिरिकर hurt नहीं हुई हूँ तब ही एक लड़का उस पर गिर जाता है और वो hurt हो जाती है जब वो school में आती है तब उसने जो paper दिया था उसका result आ चुका है उसे 100 में से सिर्फ 9 अंक आये तो आज उसका दिन बहुत ही खराब चल रहा होता है उसके एक friend होती है Yuri और उसके साथ वो बात कर रही होती है वो उससे पूच रही होती है कि आगे जाकर तुम क्या लेने वाली हो Arts या Science उसे इसके बारे में खुच भी पता नहीं होता Mokoto जो होती है उसे आज लैब में ज़रा काम करना होता है उसे साबसवाई का काम दिया होता है उसके friends उसे नीचे बुलाते है पर वो जान नहीं पाती जब वो लैब में जाती है तो उसे लगता है कि वहाँ कोई है पर वहाँ कोई भी नहीं होता वो आगे चलती है तो किसी चीज पर उसका पेर के जाता है और वो बहुत ही जोर से गिर जाती है जब यह चीज देखती है यह छोटा सा एक बॉल होता है इसके बाद उसे कुछ दिखने लग जाता है ये टाइम और स्पेस में अलग अलग जगाई दिखती है और फिर से वो होश में आ जाती है वो अपने दोज दोनों फ्रेंड होते हैं उनके साथ घर आ रही होती है तो भी उनमें बोलती है कि तुमने ही कुछ किया होगा तुमने ही मुझे गिरा होगा पर उसके फ्रेंड बोलते हैं हमने तो कुछ भी नहीं किया था जब वो सब मिलकर बेस्बॉल खेल रहे होते हैं तो उसे कहती है कि हमें कुछ करना चाहिए इस summer में हमें beach पर visit करना चाहिए यहाँ जाना चाहिए वहाँ जाना चाहिए पर उसके friends सबके लिए मना कर देती है फिर basketball खेलने के बाद वो घर जा रही होती है उसका जो घर होता है वो railway tracks के उसपार होता है और railway tracks के यहाँ एक बड़ा सा slope होता है वहाँ से वो अपनी बाइसिकल से जा रही होती है जब वो इस लोप में ब्रेक लगाने की कोशिश करती है अचानल उसके ब्रेक फेलो जाती है वो बहुत ही डर जाती है और वो इसके लिए कुछ भी नहीं कर पाती वो ट्राय करती है पर जो रेल्वे ट्रायक से वहाँ तक पहुच जाती है और वहाँ से रेल्वे आ जाती है रेल्वे आकर उसे टकरा जाती है और फिर उसे पता चलता है कि ये सब हुआ ही नहीं है उसे फिर मालूम होता है कि रेल्वे आने से पहले ही उसका accident हो चुका था वो उस लवप पे ही गिर गई थी उसे समझ में नहीं आता ये हुआ क्या है उसने तो देखा था कि रेलवे आई और उससे वो टकरा गई पर ये बच के सकती है टाइम में पीछे वो चली गई होती है उसकी मदर ने उसे एक उसके मदर के sister के यहाँ उसे जाक कर उसे वो दे कर आना होता है इसमें खाने के लिए कुछ होता है फिर वो उसके आन के यहाँ चली जाती है वो बिल्यू नहीं कर पाती कुछ वो अभी भी जिन्दा है वो अपने end से पुछती है तुम्हें क्या लगता है क्या मैं जिन्दा हूँ? फिर उसकी end अपने office में उसे ले कर जाती है फिर मोकोटो उसे कहती है कि मैं time में मैंने जम मारी है उसके end से कहती है कि ये तो मैं भी करती हूँ मैं जब संडे में सोई थी मैंने डिसाइड किया था कि आज मैं कुछ भी नहीं करने वाली हूँ जब मैं उठी तो इविनिंग हो चुकी थी मोकोटो कहती ही कि इस तरह से नहीं मैं एक्च्वल में कर रही हूँ उसकी एंड भी इससे बिलिव करती है मोकोटो फिर अपने घर आ जाती है और अपने रूम में बैठी हुए होती है वो इसी चीज़ पर सोच रही होती है कि क्या मैंने सच में टाइम में जम की है उसके आंड ने उसे बता होता है कि तुम टाइम को रोक नहीं सकते तुम्हें time में reverse जाकर फिर से आना पड़ता है इन सब चीजों पर अब वो सोच रही होती है उसे फिर idea आता है उसे लगता है कि अगर फिर से वो उसी तरह से गिर गी जिसी तरह से वो train से गिरी थी तो वो फिर से time में जम कर सकती है इसको टेस्ट करने के लिए वो अपने room में ही गिर जाती है धराक से आवाज आती है तो उसकी छोटी सी sister जो होती है वो उसे देखने के लिए आ जाती है कोटो की time jump नहीं हुए तो मोकोटो को लगता है उसे खिड़गी से jump माननी पड़ेगी फिर वो time jump कर सकेगी वो कोटी की sister जब दरवाजा खोलती है तो वो देखती है और उसे रोक लेती है उसे लगता है कि यह suicide कर रही है उसे कहती है कि यह सब मेरा fault है मैंने तुमारी pudding नहीं खानी चाहिए थी मोकोटो को उसकी pudding बहुत याच्छी लगती है उसकी sister उसे sorry कहती है वो कहती है मैं कभी भी तुमारी pudding नहीं खाऊगी प्लीज मेरी वरज़े से तुम ऐसा मत करना मोकोटो फिर घर से बहार निकल जाती है वो river के पास आती है river के पास आने के बाद वहाँ एक बड़ा सा ground होता है तो वो अब decide करती है कि यहाँ से वो jump कर सकती है वो बहुत ही जोर से दोड़ती है और यह jump मारती है इस jump मारने के बाद वो फिर से दिन के शुरुव में आ जाती है उसकी pudding अभी भी खतम नहीं हुई है वो freeze में जाकर यह देखती है तो उसकी पुडिंग अभी भी होती है जब मोकोटो घर पर होती है तो उसके पैरेंट्स और उसकी सिस्टर आ जाती है उसके सिस्टर उसके पैरेंट्स से पूछ रही होती है कि क्या मैं मोकोटो के पुडिंग खा सकती हो उसके parent भी उसको permission दे देते है मुकोटो फिर चिर जाती है और बोलती है कि ये मेरी pudding है पर इससे अब उसके parents को पता चल गया है कि ये घर पर है पर मुकोटो को ये आजनी लगता ये होने नहीं देना चाहती तो इसलिए वो फिर से time में जम मारती है वो फिर से present में आ जाती है जब वो देखती है तो फिर से river तक आ चुकी है और वो खुश हो जाती है वो actual में उसने time जम मारी है ये उसे पता चल जाता है वो फिर से उसे time में जाती है और अब अपनी pudding enjoy करती है जब next दिन होता है तो वो सुबा जल्दी उठती है वो time में फिर से विर से वाफस जाकर बहुत सारे sleep लेज सकती है इसी वज़े से आज वो late नहीं होती जब उसकी test ओने वाली होती है तो इसके लिए भी उसने prepare किया होता है तो इसलिए अब उसे hundred में से hundred marks आते है cooking class में भी वो कुछ भी mess नहीं करती वो अपनी जो जगा है वो किसी और से trade कर लेती है और जो incident हुआ था वो किसी और के साथ ही होता है जब वो रस्ते से चल रही होती है जैसे हमने previous में देखा था कि एक लड़के से वो टकरा जाती है वो उसे hurt कर देता है पर इस बार वो जुख जाती है जब उसकी friend उससे बात कर रही होती है कि तुम future में क्या करने वाली हो तो उसे कहती है कि मैं foreign में जाकर सीखने वाली हूँ अब उसे grades की कोई भी जिनता नहीं है क्योंकि वो time में वापर जा सकती है और अपने grades चेंज करवा सकती है तो इसलिए अब वो सबने देख रही होती है उसे उसके friend के साथ कुछ करना था कुछ fun करना था तो अब वो अपने friends को लेकर एक carry-o के बारलर में आई है वहाओ पैसे देखकर उनकी hour होता है तो जब यह hour खतम हो जाता है तो फिर से वहाँ प्रकट हो जाती है फिर से वो time जम करती है और फिर से वही hour जीती रहती है 9 घंडे तक यह वो repeat करती है जब वो घर आती है तो उसके पसंद का खाना आज नहीं होने वाला होता तो इसी वज़े से वो फिर से time जम करती है जब उसे अच्छा खाना मिलता है उस जगा पर जाकर फिर से वो खाना खाकर फिर से present में आ जाती है उसके end के लिए खाने के लिए बहुत सारी pastries वगर लाती है उसके end उसे पुछती है कि ये सब तुमने कैसे लाया मुझे सिर्फ अपने allowance के दिन पर जाना पड़ेगा और मुझे स्फिर से सब बैसे मिल जाएंगे क्या तुम तुमारे skills किसी अच्छी चीज के लिए नहीं यूज कर सकती तुम ये सब जो कर रही हो इससे कोई hurt हो सकता है मॉकोटो बोलती है कि मैं जो भी कर रहे हूँ इससे कोई hurt हो सकता है वो आपने आपको समझा लेती है कि इससे कोई भी hurt नहीं होगा मेगसिन में हम देखते है माकाटा को जो एक फ्रेंड कोशु का उसे प्रबोज करने के लिए एक लड़की आती है उसे वह टर्न डाउन कर देता है जब माकाटा और उसका फ्रेंड चाहे कि इससे पुछते हैं कि वो लड़की तुम्हारे पास क्या कर रही थी फिर कोशुका कहता है कि मुझे प्रोपोस करने के लिए आई है मैंने उसे टर्ण डाउन कर दिया है फिर मोकोटो कहती है कि यह तो लड़की वैसे ही थी जो तुम्हें पहले पसन आई थी वो कहता है कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है फिर यह तीनों घर जाने के लिए चलने लगते है मोकोटो का फ्रेंच जेकी उसे कहता है कि मैं तुम्हें घर ले जा सकता हूँ उसके पास बाइसिकल होती है और फिर यह दोनों बाइसिकल पर घर जाने लग जाते है फिर उसका फ्रेंच जेकी उसे कहता है कि अगर उसने उस लड़की को हा कर दिया होता तो उसकी girlfriend हो जाती अगर उसकी girlfriend हो जाती तो वो हमें इतना time नहीं दे पाता तो तुम्हें इसके बारे में क्या लगता है मोकोटो इस पर उतना सोचती नहीं फिर जेकी उसे कहता है कि क्या तुम मुझसे date करोगी ये सुनकर मोकोटो बहुत ही awkward फिल करती है उसे इस बल में आना नहीं होता तो वो cycle stop करने के लिए बोलती है और फिर से time में वाफर जाती है फिर से वही सीन में वो आ जाती है जहां वो उसके साथ ride कर रही होती है वो subject change करने कोशिश करती है फिर वो उसे बोली देता है फिर next दिन जब उसने उसे पूछा था कि क्या तुम मेरे साथ घर चलोगी तब वो मना कर देती है अपने आन के पास वो आई होई दिखती है वो क्या थी है कि वो ऐसे कैसे पूछ सकता है मैं imagine में नहीं कर सकती है कि जएक ही मेरा friend से ज़्यादा कुछ होगा फिर वो अपने आन को ये भी बताती है कि वो time में वापस गई और ही कभी हुआ ही नहीं ऐसा उसने pretend किया है और उसके आन केती है कि ये तो बहुत ही गलत है उसने इतने करेश से तुम्हें बताने की कोशिश की थी और अब उसे पता भी नहीं है कि तुम्हें ये मालूम है नेक्सिन में हम देखते है कि मोकोटो का एक classmate जो होता है उसे कुछ लोग तंग करे होते है उसके वो खीच रहे होते है ये वही लटका होता है जिसके साथ cooking class में मोकोटो ने अपना place trade कर दिया था तो मोकोटे के साथ पहले जो accident हुआ था cooking class में तो वो अब इस बच्चे के साथ हुआ है ये सब देखकर अब उसे बच्चे छीडाने लगे है मोकोटो अपने friend कोशुक के साथ उस बच्चे को बच्चाने के लिए चाती है वो मोकोटो को भी blame कर रहा होता है वो कहता है अगर तुमने मेरे साथ places trade ने क्यों थी तो ये मेरे साथ होता ही नहीं वो इग्नोर कर रही है ये जब सब हो रहा होता है तो मोकोटो कीची friend होती है उसे चैकी पर crush होती है तो इसलिए वो उसे ask out कर लेती है ये दोनों एक game के लिए जाने वाले होते है इसमें मोकोटो भी आने वाली होती है पर उसे वो bypass कर देते है फिर next में हम देखते है कि जिस ब बहुत ही चिट गया है वो एक fire extinguisher लेकर आता है और इसे उस बच्चो पोर लगाता है सब इससे बहुत ही डर जाते है वहां मोकोटो भी आती है तो मोकोटो को ही वो blame कर रहा था इसलिए वो fire extinguisher वो उस पर तान देता है ये fire extinguisher फेकता है तब चेकी उससे बचा लेता है चेकी इससे बहुत ही हर्ड हो जाता है तो इसलिए फिर से मोकोटो टाइम में वापस जाती है और चेकी को भी बचा लेती है उस fire extinguisher को अलेक डिरेक्शन में फेक दीती है पर जब फेकती है तब मोकोटो को ही फ्रेंड को ही लग जाता है जैसे हमने पहले भी देखा था कि चेकी और उसके फ्रेंड का दोनों का कुछ चल रहा है और फ्रेंड उसकी हर्ड हो चुकी है तो डॉक्टर के पास वो होती है तो चक्की भी उसे मिलने के लिए आता है जब वे तीनों फ्रेंड जब वे तीनों फ्रेंड बेसबॉल खेल रहे होते है तो कोशुको चेकी से बुच्चता है कायसे तुम किसी लड़के को गेम में लेकर जाना चाहते हो。 वह कहता है कि वह भी इसमें इंट्रेस्टेड है। हम दो में बहुत सारा कॉमन है। तब उसके आप में उसे बुर्ष दिखता है। वहाँ 90 का साइन होता है उसे समझ में नहीं आथा कि ये है क्या वो फिर इसे इग्नोर कर देती है अब जाए कि मोकोटो के साथ बेसबॉल नहीं खेल रहा तो वो और कोशोका ये दोनों ही बेसबॉल खेल रहे होते हैं कोशोका से पूषती है कि उस लड़गी ने तुमें प्रफोस किया था तो तुम उसके साथ क्यों नहीं गये कोशोका कहता है कि अगर मैं उसके साथ चला जाता तो तुम अकिली रह जाती वो भी उसको लाइक करता है यह वो यहां कहता है अब Mokoto conflict में होती है वो अपने end के पास आती है उसे कहती है कि मेरे साथ ये क्या हो रहा है फिर उसकी end उसे एक suggest करती है वो कहती है कि तुम इसे try it कर सकती हो तुम फिर से वापस time में जा सकती हो और इस सब को फिर से ठीक कर सकती हो Mokoto कहती है कि मैं इस तरह से लोगों की feelings के नहीं खेल सकती है उसके आंडो से कहती है कि लोगों की feelings के नहीं खेलोगी तुम टाइम में जब वापस जाओगी तब सम प्रिसेट हो जाएगा फिर भी मोकोटो यह नहीं करना चाहती यह सब जो बात कर रहे होते हैं तो वो एक music में होती है उसके आंड उसे एक unique painting दिखाती है उसके आंडो से कहती है कि जब भी मैं इस painting को देखती हूँ तो मुझे बहुत इक काम महसूस होता है नेक सिन में हम देखते है तो मोकोटो उसके career counselor के पास आई हुए होती है उसके life में जो भी सब चल रहा है तो इसलिए वो concentrate नहीं कर पाती जब वो वहाँ जाकर नेचे उतर रहे होती है तो वो फिर से अपने हाथ को देखती है वहाँ का जो 90 बना हुआ होता है वो अब 50 हो चुका होता है वो परिशान हो जाती है वो कहती ही कि पिछले बार मैंने जब देखा था तो वे तो 90 था ये कैसे 50 हो सकता है उसे फिर कुछ लड़किया आकर घेर लेती है वो उसे पुछती है कि क्या तुम कोशोकों का डेट कर रही हो फिर जब मोगोटा उसे पुछती है कि तुम ये सब क्यों पूछ रही हो तो उसमें से एक जो लड़की होती है वो स्टोरी सुनाती है वो कही थी है कि मेरे ग्रैंड मदर एल्डरली हाउस में जब थी तो एक लड़का उसे मदद करता था वो बहुत ही अच्छा था और इससे उसे पैर में ये पढ़ गई जब इस स्कूल में आई तो उसे पदा चला कि ये कैशो का ही है हर रोज उसे वो देखती थी तो उसे ज़ादा ही उसे पैर हो गया है तो इसे के लिए वो उसे पूच रही है फिर मोकोटोस से कहती है कि जो सब तुमारी फिलिंग से इसके लिए मैं कुछ करूँगी मैं इसको सही कर दूँगी फिर से वो टाइम में वापस जाती है जब ये लड़की उसे आसकाउट करती है उसे टाइम में वापस आ जाती है वो कोशोगों से कहती है कि इसकी ग्रायन मदर को तुमने हेल्प किया था कि उन लड़कियों ने अभी तक उससे नहीं पूछा है तो इससे वो फिर से टाइम में वापस जाती है इस बार फिर से वो गरवर कर देती है वो कहती है कि ये तुमसे प्यार करती है इस बार भी ये सही नहीं कर बाती है जब वो पास में जाती है तो मुवी जहाँ से स्टार्ट हुई थी जिस डेर से स्टार्ट हुई थी जिस डेर में वो लेट हो चुकी थी उस डेर में वो वापस आ जाती है वहाँ जाकर जिस लड़के ने उसे हट कर दिया था उसके सामने वो कोशोकों को डाल देती है वहाँ उस लड़की को भी उसने बैठा हुआ होता है तो इस वज़े से उस लड़की और कोशो का में लो स्टोरी स्टार्ट हो जाती है उस लड़की के पैर स्ट्रेन हो चुके होते है तो उसकी केर करने के लिए कोशो को दिन भर उसके साथ रहता है कि फादर डॉक्टर होते है तो उसकी मलमबटी करने वाने के लिए वो उनके पास वो उससे लेकर जाने वाला होता है मोकोटो को अब लगता है कि जब वो लैब में थी तो वहाँ कोई था तो उससे उसे ढूड़ना चाहिए तो वो लैब में आती है और वहाँ चिपी हुई होती है वहाँ दर्वाज़ा खुलता है पर वहाँ उसकी फ्रेंड ही हुथी है वोसे पुछती है क्या तुमने यहाँ किसी और को देखा तो उसकी फ्रेंड को वो मालूम नहीं होता तब ही मोकोटो को मैसेज आ जाता है वो मैसेज कोशो को का होता है वो उसकी फ्रेंड को लेकर मोकोटो के बाइसिकल से उसे वो लेकर जाना चाता है पर ये वही दिन है जिस दिन मोकोटो का एकसिडन हो चुका था तो इसलिए अब वो डर जाती है जो वो जाकर देखती है जहाँ उसकी बाइसिकल पाग होती है पर वहाँ उसकी बाइसिकल उसे नहीं मिल पाती फिर वो उसके पीछे भागती है जहाँ एक्सिडन हो चुका था उस साइट पर वो आ जाती है पर अबे भी ये एक्सिडन नहीं हुआ है उसे लगता है कि अब ये accident नहीं होने वाला वो chain की सास ले थी है और फिर उसे जैकी को call आता है बहुत दिनों बाद वो अब जैकी से बात कर रही है तो उसे कहती कि मुझे लग रहा है कि बहुत दिनों से में तुमारे साथ बात नहीं की है वो उसे base call के बारे में बहुत ही अच्छ से बात करती है तो जैकी को शक जाता है वो फिर उसे बुचता है कि क्या तुम time jump कर रही हो मुकुटो को ये समझ में नहाता कि ये हो क्या रहा है जैकी को ये पता कैसे है पर उसे वक कोशो को और वो लड़की उसके bicycle में उस slope से चलते हुए उसे दिखती है उसे बता होता है कि इनका accident होने वाला है वो उनके पीछे दोड़ती है वो पुरी जान दगा देती है पर वो गिर जाती है बुरी तरीके से hurt हो जाती है और इस accident में कोशो को मर जाता है वो चिलाने लग जाती है रुको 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 पर फिर time धम जाता है वो फिर से ज़रा past में आ जाती है उसके आसपा जो भी लोग होते है वो freeze हो जाते है वहाँ चेक ही आया होगा होता है उसे पूछता है क्या तुम मुझ पर हसोगी तो नहीं अगर मैंने तुम्हें कहा कि मैं future से हूँ फिर वो उसके future के बारे में कहता है जिस future से वो आया होगा होता है वहाँ एक device होता है जिससे लोग time travel कर सकते है उससे हमारी body हमें charge करने पर थी है और उसके बाद वो time travel कर सकते है वो फिर कहता है कि मैरे जो time है वहाँ lake नहीं है baseball नहीं है यह सब सुनकर मोकोटो को बहुत ही अजीब लगता है चे की summer के लिए वहाँ आया हुआ होता है पर जब वो मोकोटो से मिलता है कोशोको से मिलता है तो वो यह उसके अच्छे friend हो जाते है अब उसके घर जाने के लिए यानि कि future में फिर से वापस जाने के लिए उतनी motivation नहीं रहती तो इसी वज़े से वो उनकी school में admission ले ले लेता है वो फिर उसे museum में लेकर आता है उसे कहता है कि यहाँ एक painting हुआ करती थी कि मेरी future में यह painting थी पर यह तेहस नहीं सो चुकी थी तो इस painting को फिर से एक बार देखने के लिए मैं इस time में आया था यह चो museum था इसी museum में मुझे वो दिखनी वाली थी पर अभी तक यह restore नहीं हुई है मोकोटो की sister इस पर काम करी होती है पर अभी तक यह ख़दम नहीं होता चेकी फिर उसे कहता है कि में past में time travel के बारे में किसी को भी नहीं बता सकता फिर वो उसे छोड़ कर हमेशे के लिए जाने वाला होता है मोकोटो से कहती है कि जो तुमें painting देखनी थी वो अभी restore हो रही है थोड़ी दिन बाद तुम उसे देख सकती हो पर चेकी को अब यहां नहीं रुकना होता वो फिर वहाँ से चला जाता है चेकी चला गया है तो सब लोग उसके बारे में बात कर रहे होते है सब stories बना रहे होते है कि वो कहा गया है कोशोको से कहता है कि मुझे उसने नहीं बताया तो ठीक है पर तुमें भी ना बताया चला गया यह तो नहीं possible हो सकता वो तुमको बहुत ही like करता था फिर मोकोटो से कहती है कि यह तुमें कैसे पता है कोशोगों से कहता है कि ये सब को पता है ये तो अबियस ही था मोकोटो फिर वहाँ से चले जाती है और अपने आयन के पास आ जाती है मोकोटो अपनी frustration अपने आयन को बताती है तो उसके आयन उसे कहती है कि मैं भी एक लड़के से प्यार करती थी जब हम छोटे थे तब से हम एक दूसरे से प्यार करते थे जब हम बड़े हुए तो हम अलग-अलग रस्ते पर चले गए पर उसने मुझे बता कर गया था कि वो फिर से आएगा बहुत सारा टाइम गुजर गया है फिर मैं उसके वेट करी हो पर वो फिर मोकोटो को कहती है कि तुम मेरे जैसरी हो तुम्हें अगर चैकी को पाना है तो तुम केसी भी तरह से उससे पास सकती हो तुम टाइम के लिए नहीं रुकती फिर मोकोटो घर पर आ जाती है फिर वो देखती है कि उसके पास और एक चांस होता है वो फिर से पास में जा सकती है हमने देखा था कि चैकी ने एकसिडंट होने से रोक लिया है मोकोटो ने उस एकसिडंट को रोकने के लिए है उसका last chance यूज़ किया था तो अब उसने ये use नहीं किया है तो उसके पास, पास में जाने के लिए या future में जाने के लिए और एक chance है यह देखकर वो बहुत ही खुश हो जाती है जो first day होता है जब उसे पता चलता है कि वो time travel कर सकती है उसी दिन में वो वापस आ जाती है वो जब lab में होते है तो वो उसके friend के साथ होती है उसके friend उसके साथ चेकी के बारे में बात कर रही होती है मोकोटो से कहती है कि मैं उसे like करती हूँ उसकी friend भी बोलती है कि ये भी ठीक है वो भी इसे deal कर लेती है जो वो अपने friend कोशोको से मिलती है तो वहाँ वो सब लड़किया होती है जो उसे approach करने वाली होती है फिर मोकोटो उसे कहती है कि उन लड़कियों को जाकर तुम इन्वाइट कर लो उनके साथ भी मुझे आज बेसबॉल खेलना है इसे कोशोको और वो लड़की ये दोनों बात कर सकेंगे और इन में कुछ हो सकेगा इसलिए एक मोकोटो ये करती है मोकोटो को उसे ये भी बता कर जाती है कि अगर तुमने मुझे से फिर से मेरी बाइस ही कर लिए तो मैं बहुत सारे पैसे मुझे देने पड़ेगे यानि कि वो एकसिडन को भी टाल देती है फिर वो चेकी के पास जाती है वो से जाकर उसका वो छोटा सा डिवाइस दिखाती है चेकी कहता है कि मैंने तो तुम्हें ये कभी भी नहीं दिखाया मोकोटो कहती है कि तुमने मुझे सब कुछ बता दिया है चेकी कहता है कि मैं बहुत इडियेट हूँ मुझे तुम्हें ये कुछ में नहीं बताना चाहिए था वो से पूस्ता है कि क्या तुम अभी भी लीप कर सकती हो मोकोटो कहती है कि नहीं मैंने ये लास्ट टाइम यूज कर लिया है फिर हमें दोनों मोकोटो और चेकी लेक के पास बैठे हुए होते है फिर मोकोटो चेकी को कहती है जिस पेंटिंग के लिए तुम आये थे उसे मैं प्रिजर्व करने का पूरी कोशिश करूँगी जब तुम फिर से वापस फ्यूचर में जाओगे तो तुम्हें वो पेंटिंग 100 बसे मिलेगी जेकी भी इसके लिए उसे थेंक्यू कहता है फिर जेकी उसे कहता है कि जब मैं यहाँ आया था तब मैं फिर वापस जाने वाला था पर जब मैं तुम लोग से मिला तो मेरी तुम से बहुत अच्छी फ्रेंट्शिप हो गई इसलिए मैं रुख गया मोकोटो कहती है कि इस वज़े से तुम नहीं रुखे थे जेकी उसे बुखता है कि मैंने तुम्हें क्या बताया है पर वो उससे कुछ भी नहीं बोलती है अब जेकी वापस जाने वाला होता है तो जादे जादे उससे कहता है मुझे तुम से कुछ बताना है वो उसे कहता है कि तुम चलते चलते बहुत ही गिरती हो तब तुम्हें ऐसा नहीं करना है तुम्हें अपना खयाल रखना है Mokodo डिस्टब हो जाती है कि उसने मुझे यह क्या कहा वो जो कहने वाला था उसने मुझे वो नहीं कहा उस पर जी जाती है और जाने के लिए बोलती है थोए टाइम में फिर से चेकी उसके पास वापस आता है वो उसे हग करता है और कहता है कि फ्यूचर में तुम्हारे लिए मैं वेट करूँगा फिर नेक्सिन में हम देखता है कि मोकोटो कोशो का और जो सब लड़किया थी वो उसके साथ खेल रही है कोशो को मोकोटो से कहता है कि कैसे वो जा सकता है मोकोटो कहती है कि उसे कुछ मिल गया होगा इसलिए वो उसे परस्यू कर रहा है फिर मोकोटो कहती है कि मेरा भी एक प्लैन है कोशोगों से पुछता है कि ये क्या है तूसे कहती है कि ये सिक्रेट है जब मोकोटो ये बोलती है तो वो सकाय के बास देख रही हुती है वो चेकी से फिर से मिलना चाती है फिर उसे उसके लिए कुछ करना होता है इसी काय ब्लान होता है जिसे हमने पहले देखा था उसकी एंड उसे क्या थी है कि तुम रुकने वाली लड़कियों से मैसे नहीं हो तुम्हें जो भी चाहिए हो तुम पा लेती हो अब उसने डिसाइड किया है कि वो ट्राइम ट्राइवल करेगी और फिर इसे चेकी से मिलेगी यह कैसे भी वो कर सकती है इस एंडिंग को आप किस भी तरीके से सोच सकते हो आप सोच सकते हो कि वो वेट करने वाली है या टाइम मशिन डेवलोप करने वाली है इसे बहुत सारी एंडिंग डेवलोप करने के लिए डाइरेक्टर ने आपको या छोड़ा है Anyway, मुझे ये time travel वाली theory बहुत ये अच्छे लगती है तो यही ये movie खतम हो जाती है और एक movie के साथ या series के साथ हम फिर से मिलेंगे तब तक अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा प्लीज इसे like कर दीजेगा और आपको और भी ऐसे कुछ देखना है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिफिकेशन आइकोन दबा दीजे यहीं कि आप सब मेरी वीडियो देख सके थैंक्यू गाइस